अगर आप इस चैनल पर नहीं हो, मैं हूँ कुनाल और यह जो चैनल है इस इस वाल फोटोग्रफी, चाहे वो डिजिटल कामरा हो या मोबाइल कामरा के बारे में, इस पर्टिकुलर वीडियो में मैं बहुत इंट्रस्टिंग एक्सपेरिमेंट करने वाला हूँ, यह है वीव Z1X का 12MP vs 48MP का comparison and Redmi Note 8 Pro में 16 vs 64MP and we'll try to find out कि actually, जाधा megapixels equals to better images होता है या नहीं, अगर मैं वीडियो के स्टार्टिंग में आपको अंसर देना चाहूँ, I would say yes, a big yes, उसके तीन parameters हैं, जिसमें मैंने जच कर रहा है, पहले दो parameters मैं आपसे जल्दी-जल्दी discuss कर लेता हूँ, first thing is sensor size, sensor size बहुत important हो जाता है cameras में, अब अगर मैं आज से 2-3 साल पहले की बात करूँ, अगर मैं 1 by 3 inches के आसपास, but surprisingly जो अभी smartphone cameras आ रहे हैं, अगर मैं 48 megapixel camera sensor की बात करूँ जो इसमें है, उसका sensor size is 1 by 2 inches, and Redmi Note 8 Pro का 1 by 1.7 inches, so, अब आप सोच सकते हो कि कितना जल्दी जो mobile sensor size बड़ा होता जा रहा है, and अभी मैंने recently देखा Redmi Note 10 जो 108 megapixel का smartphone आ रहा है, जिसमें sensor का size 1 by 1.3 के आसपास है, almost touching 1 inch sensor जो आपको बहुत सारे digicams में मिलते हैं, so, अगर मैं एक तरह से देखूँ कि यह जो बहुत बड़ा benefit हमें मिल रहा है, megapixels बढ़ने से, कि sensor size बड़े होते जा रहे हैं, so, मेरे लिए यह बहुत बड़ा positive sign है, especially in coming few months and years, अब अगर मैं second major difference की बात करूँ, let's compare 12 megapixel और 48 megapixel को, so, 12 megapixel का resolution होता है, let's suppose, 4000 by 3000 pixels होता है, similarly, अगर मैं 48 megapixel की बात करूँ, तो वहां पे 8000 by 6000 का resolution मिलता है, which is, you can see, कितना जादा difference है, और यह काम कहां आता है, जादा resolution, सबसे बड़ा benefit जब आप image को crop करते हो, अब जारा सोचोगी, अगर आप 12 megapixel की image को crop करते हो, और crop करने के बाद, आपको 6 megapixel की सिरफ image मिलती है, वही जब आप 48 megapixel की image को edit कर रहे हो, आपको 24 megapixel के आसपास मिल रही है, अगर आप equally crop कर रहे हो, तो कितना बड़ा difference है resolution में, अगर आप cropping करते हो, और दूसरा benefit मिलता है अगर आप image को print करते हो, because जितने जादा megapixel होंगे उतना बड़ा और better print आप निकाल पाऊगे, so cropping and printing दो बहुत बड़े benefits हैं, जो जादा megapixel count होने से आपको जादा benefit मिलता है, अब तीसरा difference है image quality, इसके लिए मेरे को अपने laptop पे जाके आपको side by side comparison दिखाना पड़ेगा, so चलते हैं laptop में, let's see कि क्या difference आता है, अब पहले मैं comparison कर रहा हूँ, Redmi Note 8 Pro का, लेफ्ट में इमेज 16 Megapixel की और राइट वाली image 64 Megapixel की, so अब ही अगर मैं इतना zoom कर रहा हूँ, not much difference इतना देखने में, एक बार और जादा zoom in करके देखते हूँ अगर कुछ difference आता है, so यहां पे अब मैंने थोड़ा और जादा zoom in करा है, अब जो लेफ्ट वाली image 16 Megapixels हैं, यहां पे आएकन एजिली सी कि अब details खतम होना शुरू हो गया है, जबकि राइट में मैं easily देख सकता हूँ काफी जादा details में को दिख रही है, so यहां पे मैंने और थोड़ा zoom in करा है, अब मैंको clear ले difference दिख रहा है, राइट में जो 64 Megapixels हैं, काफी जादा details हैं as compared to left में जो 16 Megapixels हैं, अगर मैं इसको थोड़ा इस तरफ भी लेके आऊं, so that हम contrast में थोड़ा देख सकते हैं, तो यहां पे भी मैं clearly difference देख रहा हूँ, 64 Megapixels बहुत जादा details हैं, 16 Megapixels कहीं नहीं details खतब होना start हो गई हैं, अब यह मैंने अपने रूफ से shot लिया था, again left में 16 Megapixels, right में 64 Megapixels, so यहां पे एक बात देखते हैं जो यह फ्लाट हैं इसमें अगर मैं एक दम और जादा zoom in करता हूँ, अब यहां पे अगर मैं side by side comparison देखूँ, सबसे पहले यह जो पेड़ है, यहां पे बहुत जादा difference है details का, 64 Megapixels में obviously काफी जादा texture में को देख रहा है, similarly अगर मैं आप flats की बात करूँ, again बहुत difference है, left में पिलकुल details खतम हो गई हैं, image बहुत soft हो रहा है, right में dynamic range अच्छा है, details अच्छी है, and especially अगर यहां ऊपर आप इदर roof की तरफ देखोगे, इदर यह halo effect आ गया है, एकदम edges में जो बहुत अजीब सा outline देख रहा है, left में, right में एकदम details हैं, और वैसा कुछ effect नहीं आ रहा, अब एक और comparison यहां पर देखते हैं, यह एक monument है, left में 16, right में 64 megapixel, all the way zoom in करके, again देखते हैं क्या difference आता है, तो अगर मैं इस part पर आँ, zoom in करके, again clear difference है, 64 megapixel में, काफी जादा details है, इतना जादा zoom in करने के बाद भी, 16 में आप देखोगे, आपको दिखना शुरू होगे, details lose हो रही है, अगर मैं आ ऊपर भी जाता हूँ, so यहां पर भी clear difference, चाहे वह यह वाला part हो, and even ऊपर भी अगर आप देखोगे, काफी जादा difference देख रहा है, so अब मैं चलता हूँ, Vivo Z1X में आप देखते हैं, 12 versus 48 megapixel, करके देखते हैं, क्या difference आता है, अब जूम इन करने पर, मिरको side by side clear difference देख रहा है, 48 megapixel की image है, उसमें काफी जादा detail है, जो 12 megapixel वली है, आप के लिए देख सकते हो, details उसमें इतनी नहीं है, थोड़ा सा ऊपर की तरफ चलते हैं, यहां पर देखते हैं, कि दोनों में कितना difference आता है, अगर आप इस dome की तरफ देखोगे, right में it's clearly visible details हैं, left में details loose होना start होई है, because of 12 megapixel और बहुत जादा zoom in किया हुए अभी, अब एक यह वाला comparison मैंने किया था, ताकि text में हम easily zoom in करके, देख सकें अगर difference आता है, यहां पर अगर आप इस side भी देखोगे, जो camera का edge है, काफी जादा details में difference पता लग रहा है, इवन यह जो RED और इधर RED लिखा हुए है, यह बहुत soft हो गया 12 megapixel, 48 में काफी details हैं, इधर भी I can easily see the difference, 48 में काफी जादा धंक से visible है, अब जल्दी से एक last example दिखा देता हूँ, इसको zoom in करके देखते हैं, थोड़ा और जादा zoom in कर लेता हूँ, अब यहां पर जो leaves हैं 48 megapixel में, उसमें अभी भी details हैं इतना zoom in करना पर, इतना zoom in करना पर 12 megapixel में वो जा चुका है, but still I have details over here. So, यह था कुछ different and interesting comparison, जो मैंने सोचा कि mobile reviews हम बार टाइम से कर रहे थे, कुछ different topic, technical चीज़ पर बात करी जाए, I hope आपके लिए काफी informative था, काफी doubts clear हो गए, जादा megapixel के क्या benefits हैं, और क्यों जादा megapixel आप और कब यूज़ कर सकते हो, So, I hope यह video informative था, अगर कुछ different लगा, do it the like button, subscribe कर लेना अगर आप और इसी वीडियो आगे देखना चाहते हो, हम मिलते हैं आगई इसी तरह interesting and informative videos में, तब तक take care and keep clicking. कि कते हैं,